हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। अगर आपके पास ये वाला Samsung का फ़ोन है या ये वाला Samsung का फ़ोन है तो दोनों लगभग दोनों फ़ोन में सेम ही तरीका काम करता है। आपको अगर कोई नंबर ब्लैक लिस्ट में डालना है तो मैं आपको बताऊंगा कि Samsung के Keypad वाले फ़ोन में नंबर ब्लैक लिस्ट में कैसे डालते हैं। आइए जानते हैं। सबसे पहले आप कॉल नंबर डायल कर सकते हैं। मेरे पास ये नंबर है, दो तरीके बताऊंगा। आप नंबर को डायल कर लीजिए, आपकी कॉल लिस्ट में होना चाहिए या तो ऑप्शन पे आइए, नीचे की तरफ आइए, आपको मिलेगा यहाँ पे एक option add to reject list, इस पर क्लिक करो और ये रिजेक्ट में हो चुका है। अब इस नंबर से कॉल नहीं आएगा। एक और तरीका है, मेन्यू में जाइए, सेटिंग में ढूंढिए, यहाँ पे सेटिंग ऑप्शन को ढूंढ लीजिए, नीचे आइए, आपको मिलेगा यहाँ पे एप्लीकेशन। बहुत नीचे की तरफ आइएगा, एप्लीकेशन मिलेगा, इसे ओपन करो, कॉल वाले ऑप्शन में आओ, ऑल कॉल्स में आओ, आपको यहाँ पे दूसरे नंबर में मिलेगा ऑटो रिजेक्ट, इस पर आओ। यहाँ पे एक नंबर देख सकते हो जो मैंने अभी ब्लॉक करा है। अगर आपको कोई नया नंबर ऐड करना है तो ऑप्शन पे आओ, क्रिएट पे आओ, ओके करो, नया नंबर यहाँ पे डाल दिए। मैं कोई नंबर डाल देता हूँ, कोई भी, आप नंबर सही से डालिएगा। ऑप्शन पे आइएगा और सेव करिएगा। नंबर यहाँ पे ब्लैक लिस्ट में हो चुका है। ये वीडियो सिर्फ आपको कुछ सिखाने के लिए बनाई गई थी, तो आप किसी और के फ़ोन में इसका गलत इस्तेमाल ना करें। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।